दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम News Manthan के साथ मैं Urmilesh. देश की प्रमुख विपक्षी पार्टी Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने विपक्षी पार्टियों को चिट्ठी लिखी है और उनको श्रीनगर आने का न्योता दिया है 30 जनवरी को। राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra 30 जनवरी को श्रीनगर में कंक्लूड हो रही है। पहले इसकी तारीख 26 जनवरी बताई गई थी, लेकिन दोस्तों हम सब जानते हैं कि 26 जनवरी और 30 जनवरी का भारत के राजनीतिक इतिहास में क्या महत्व है। 26 जनवरी को हमारा गणतंत्र दिवस है और 30 जनवरी को महात्मा गांधी की शहादत का दिन है। उस दिन नृशंस उनकी हत्या की थी इस देश के कट्टरपंथी हिंदुत्ववादियों ने, खासकर नाथूराम गोडसे जो हिंदू महासभा का था। और इसलिए हम समझते हैं कि Congress पार्टी चाहती है कि उस दिन एक बड़ा विपक्षी दलों का एक बड़ा सम्मेलन हो और कंक्लूड करें पदयात्रा राहुल गांधी उस दिन, और कुछ संकल्प या शपथ या इस तरह का कोई प्रस्ताव पारित हो विपक्षी एकता के कॉन्टेक्स्ट में। जहां तक मैं समझता हूं कि उनकी मंशा है कि देश में जो फिर से कट्टरपंथी ताकतें समाज में नफरत की जो शक्तियां हैं वो उभर रही हैं, उनके खिलाफ कैसे अभियान चलाया जाए, कैसे कोऑर्डिनेटिव कोऑर्डिनेटेड एफर्ट हो, इसके बारे में संभवतः ये एक बड़ा सम्मेलन बुलाने की या एक बड़ा आ, समागम आयोजित करने की उनकी मंशा है। तेईस राजनीतिक दलों को जो न्योता गया है, अभी तक जो हमने Congress के प्रवक्ताओं से बात की उनसे पता चला कि अभी तक किसी का रिस्पांस उनको नहीं आया है। इसी तरह से जिन दलों को ये ये लेटर गया है या ये संदेश गया है, उनमें से कईयों से मेरी बात हुई, बल्कि एक राजनीतिक दल के तो राष्ट्रीय अध्यक्ष से भी बात हुई और दूसरे के आ, कुछ वरिष्ठ नेताओं से बात हुई। उनका ये कहना है कि उनको अभी ऐसी कोई चिट्ठी या ऐसा कोई न्योता मिला नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि इंतज़ार करना होगा अभी। वैसे भी 30 जनवरी में अभी विलंब है, लेकिन जो मूड है राजनीतिक दलों का वो काफ़ी असमंजस भरा है। इसमें कोई दो राय नहीं कि जो राजनीतिक दल आमंत्रित किए गए हैं उनमें बहुत सारे राजनीतिक दल हैं जो इस Bharat Jodo Yatra को बहुत पॉजिटिव कदम मानते हैं। लेफ्ट पार्टी जितनी है वो उसको एक पॉजिटिव कदम मानती हैं। इसके बावजूद कि राहुल गांधी ने केरल जैसे छोटे राज्यों में 18 दिन गुजारा था और उनकी पार्टी के नेताओं ने लेफ्ट को काफ़ी अलग अलग अपने फोरम पे काफ़ी आलोचनाएँ की थी। लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि त्रिपुरा में Congress और लेफ्ट के साथ एकता एक दिखाई दे रही है। तो लेफ्ट पार्टीज, वामपंथी दल Congress की पदयात्रा को, राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra को एक पॉजिटिव कदम मानते हैं और इस लिहाज से वे हो सकता है, मैंने बातचीत नहीं की है, लेकिन बहुत संभव है कि वो शायद इस इस आमंत्रण को स्वीकार करें और उसमें पार्टिसिपेट करें। इसी तरह से मैं समझता हूँ कि बहुत सारे और राजनीतिक दल हैं, एनसीपी है या उद्धव ठाकरे की शिवसेना है, इस तरह के बहुत सारे दल हैं जो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश के जो दो बड़े राजनीतिक दल हैं विपक्ष के, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, उनका इसमें पार्टिसिपेट करना फिलहाल संभव नहीं दिखता है अगर रातों रात कोई चमत्कार ना हो जाए। और उसके बहुत सारे कारण हैं जिस पर हम बहुत अपने बाद के एपिसोड में चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको सिर्फ ये बता, बताना चाहते हैं कि टीआरएस, तेलंगाना राष्ट्र समिति, बीजू जनता दल, ओवैसी साहब की पार्टी और वाईएसआर Congress, जगन रेड्डी की पार्टी और आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल की, तो इन चार पांच पार्टियों को छोड़कर 23 दलों को इन्होंने निमंत्रण दिया है या निमंत्रण देने का दावा किया है Congress पार्टी ने। इनमें से ज़्यादातर को अभी तक, बल्कि मेरी जानकारी में अभी तक किसी को लिखित तौर पे कोई आमंत्रण नहीं मिला है। बिहार की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने भी अभी कोई फाइनल डिसीजन नहीं किया है। Nitesh Kumar जो विपक्षी एकता के बहुत ज़बरदस्त हामी भर, हामी भरने वाले व्यक्ति हैं, बहुत उसके पैरोकार हैं, उन्होंने तो नई सरकार बिहार में बनने के कुछ ही समय बाद सोनिया गांधी से मुलाकात की थी और सोनिया गांधी से मुलाकात कर कहा था कि विपक्षी एकता के लिए वो पहल करें। लेकिन Nitesh Kumar जी स्वयं समाधान यात्रा पर हैं बिहार में और उनकी समाधान यात्रा अभी लंबी चलेगी और उसमें वो जनता से सीधे मिल रहे हैं। तेजस्वी यादव भी इसमें बीच में जाते हैं। तो कुल मिलाकर आप देखना ये होगा कि क्या JDU और RJD का इस पर क्या अप्रोच होता है। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि ये दोनों दल विपक्षी एकता के प्रबल पैरोकार के रूप में सामने आ चुके हैं। हो सकता है कि जो Congress ने अभी जो मेथडोलॉजी अडॉप्ट की है, जो तरीका अपनाया है इस तरह से ऑल ऑफ सडन श्रीनगर में एक समागम करने का, उस पर उनके कुछ रिजर्वेशन हों, लेकिन जहां तक सैद्धांतिक सवाल विपक्षी एकता का है उसमें उनको कोई गुरेज नहीं है। लेकिन दोस्तों, हमारा ये कहना है कि एक तरफ विपक्षी एकता की बात अब की जा रही है, लेकिन Congress पार्टी ने Bharat Jodo Yatra के मध्य में जितनी कॉन्फ्रेंसेस की हैं, जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज उसके स्पोक्स पर्सन ने किए हैं, वो बार बार Congress को ही ग्लोरीफाई करने या विपक्षी एकता में एक तरह से यूँ कहा जाए कि ये मानना कि अगर आप मुझे एक्सेप्ट कर लेते हैं, यानी पार्टी को एक्सेप्ट कर लेते हैं कि प्रधानमंत्री सिर्फ आपका होगा और इसके बारे में कोई सोचा नहीं जाएगा कोई और बात, तो मैं समझता हूं कि ये जो कंडीशन एक तरह से लगा दी थी Congress ने, Congress ने एक दौर में ये भी कहा कि 200 सीट पर लड़ने वाली ये पार्टी नहीं है, यानी आप 300 पर, 400 पर कितनी सीटों पर लड़ना चाहते हैं, इसका भी खुलासा Congress ने नहीं किया था। तो इन चीज़ों को लेकर विपक्ष में काफ़ी उहापोह है, कुछ भी साफ नहीं है। विपक्ष के कई राजनीतिक दल चाहते हैं कि Bharat Jodo Yatra का जो समापन है वो Congress पार्टी का अपना प्रोग्राम होना चाहिए, उसमें विपक्षियों को न्योता देना विपक्षी एकता के एजेंडे से एक बिल्कुल दीगर बात है। यानी विपक्षी एकता एक तरफ और Bharat Jodo Yatra का समापन दूसरी तरफ, एक ये सोच कुछ विपक्षी दलों की है। मैं नहीं जानता कि इस पर कितने विपक्षी दल सहमत होंगे या इसके कितने पैरोकार होंगे या कितने इसके विरोधी होंगे। लेकिन दोस्तों, जो आज की हमारी चर्चा का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है कि विपक्षी एकता इस देश में लोकतंत्र को, लोकतंत्र के लिए, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए, सेकुलर संविधान के लिए बेहद ज़रूरी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आज की तारीख में अगर देखा जाए तो जितने सवाल विपक्ष उठा रहा है उन सभी सवालों का समाधान जो है, अगर इमीडिएट अगर उसको देखें, तात्कालिक तौर पे अगर आप देखें तो विपक्षी एकता उसका जवाब है। कोई भी एक राजनीतिक दल इस देश में विपक्ष का नहीं है जो अकेले भारतीय जनता पार्टी को, नरेंद्र मोदी और अमित शाह की भारतीय जनता पार्टी को, जिसके पास आरएसएस की अकूत ताकत है, जिसके पास कारपोरेट का समर्थन है, जिसके पास मीडिया पुरम पूरा का पूरा टीवी पुरम जिसको आप कह सकते हैं, जिसके पास वो इतनी बड़ी ताकत के तौर पे लगा हुआ है, उसको शिकस्त देना इतना आसान किसी एक दल के लिए नहीं है। सिर्फ और सिर्फ विपक्षी एकता ही इसका मुकाबला कर सकती है। कौन जीतेगा कौन हारेगा ये सवाल बिल्कुल अलग है, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि ये 2023 यानी 2024 के पूर्वार्ध में चुनाव होगा, लेकिन 2023 तैयारी का वर्ष है।
और भारतीय जनता पार्टी ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। Congress ने अपनी तैयारी में, विपक्षी दलों ने अपनी तैयारी में काफी विलंब किया है। Bharat Jodo Yatra को Congress ने अपनी यात्रा, अपना एजेंडा, अपना अभियान माना और उसको विपक्षी एकता से डीलिंक किया शुरू में, लेकिन समापन के दिन वो इसको फिर से जोड़ना चाहते हैं। तो मुझे लगता है दोस्तों कि आज की तारीख में 2023 अगर विपक्षी एकता का वर्ष बनेगा या विपक्षी एकता की कवायद, एक्सरसाइज या उसकी कोशिश का वर्ष बनेगा, तो 2023 सीबीआई और ईडी के ऑपरेशन का भी वर्ष बनेगा। वैसे तो पिछले आठ साल से ईडी और सीबीआई का ऑपरेशन विपक्ष के खिलाफ या सत्ताधारी दल से असहमत लोगों के खिलाफ लगातार चल रहा है, लेकिन मत भूलिए कि 2023 बहुत ही निर्णायक है 2024 की लड़ाई में, और 2025 वो वर्ष है जब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को अपना 100 साल मनाना है, सौवां वर्ष मनाना है अपनी स्थापना का। हर चंद कोशिश होगी भारतीय जनता पार्टी की 2024 का चुनाव जीतने की, और इसमें कई राज्यों में उसकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। कुछ एक राज्यों में स्थिति बेहद अच्छी है, कुछ एक राज्यों में बहुत खराब है और कुछ एक राज्यों में काम चलाऊ स्थिति है। यानी विपक्ष अगर एक होकर चुनाव लड़ता है तो बीजेपी बहुत नुकसान उठाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो ऐसे में मैं जब कह रहा हूं कि 2023 अगर विपक्षी एकता की कोशिशों का वर्ष है, तो यकीन मानिए कि 2023 ईडी और सीबीआई के ऑपरेशन का भी वर्ष है, जो विपक्षी नेताओं और सत्ता से असहमत लोगों के खिलाफ चलाया जाएगा। और इसके संकेत दोस्तों 2023 की जनवरी में मिलने शुरू हो गए हैं। जैसे मैं आपको कुछ नज़ीर पेश करूं, कुछ उदाहरण पेश करूं। अभी-अभी पता चला है कि अभी दो दिन पहले की बात है, कोल्हापुर में और महाराष्ट्र के कुछ और हलकों में हसन मुशरीफ साहब हैं, ये एनसीपी के वरिष्ठ नेता हैं, शरद पवार के बड़े करीबी हैं, वरिष्ठ मंत्री रह चुके हैं सरकार में महाराष्ट्र की। इनके यहाँ छापे पड़े ईडी के, और एक ही जगह नहीं, इनके बेटी और तमाम रिश्तेदारों पर। पता चला कि भारतीय जनता पार्टी के नेता किरीट सोमैया की शिकायत पर यह मामला चल रहा है और उसमें छापेमारी हुई। इसके पहले दोस्तों आपको बता दें, नवाब मलिक का तो नाम आपने सुना होगा। देश के टेलीविजन चैनल पर वो विपक्ष के एक, एक बड़े, बड़े प्रवक्ता के तौर पे पेश होते थे। वो एनसीपी के ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन थे, सरकार में वरिष्ठ मंत्री थे, उनकी बहुत ही इज्जत थी समाज में, लेकिन उनको जेल में डाल दिया गया और अभी तक जेल में हैं। तो ईडी ने उनको भी अपने लपेटे में लिया।
इसके अलावा दोस्तों अनिल देशमुख अनिल देशमुख गृह मंत्री महाराष्ट्र, गृह मंत्री, उनको जेल में डाल दिया गया। अभी कुछ ही दिन पहले उनको जमानत मिली है। एनसीपी के बड़े नेता, ये भी ईडी के मामले में, सीबीआई, ईडी जो भी है। और दो दिन पहले ही दोस्तों, दो दिन पहले ये भी घटना है, और आप जोड़िए जरा, श्रीनगर में होने वाला जो समागम है प्रस्तावित, वहां पर जो कंक्लेव कह लीजिए, आयोजन कह लीजिए, या इस रैली का समापन कह लीजिए, उस जिस दिन चिट्ठी जारी होने की बात थी उसी दिन लगभग देश के एक प्रमुख विपक्षी नेता और राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष Lalu Prasad Yadav, उनकी धर्मपत्नी और पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, उनकी बेटी और सांसद मीसा यादव और उनकी बेटी दूसरी बेटी हेमा यादव के खिलाफ सीबीआई ने एक नई केस चलाने की जो अनुमति मांगी थी सरकार से, चार्जशीट दायर करने के बाद वो अनुमति केंद्र सरकार ने बाकायदा सीबीआई को दे दी है। ये घटना दो दिन पहले की है। तो अब आप विपक्षी एकता की कोशिशों और सीबीआई की इस कोशिश को, ऑपरेशन को आप समझिए, तारीख कितनी मिलती जुलती है। इसके अलावा दोस्तों हमारे जो विपक्षी नेता हैं, हो सकता है कि Congress और टीआरएस एक साथ ना आए कभी, लेकिन आप मत बोलिए कि टीआरएस भी तेलंगाना में विपक्ष विपक्ष है, यानी यानी भारतीय जनता पार्टी का विपक्ष है, सरकार चला रहा है और बीजेपी के खिलाफ इन दिनों काफी बोलने लगा है, जबकि एक समय बिल्कुल साथ देता था। लेकिन केसीआर यानी मुख्यमंत्री जो चंद्रशेखर राव हैं, उनकी पुत्री हैं के कविता, सांसद रह चुकी हैं दोस्तों, और इनके मामले में भी जो सीबीआई है वो उनको समन जारी कर चुकी है। दिल्ली के शराब घोटाले में किसी एक व्यक्ति ने उनके खिलाफ बयान क्या दिया, उनके खिलाफ भी समन जारी हो चुका है। तो ये लंबित केस है, ये कभी भी चार्जशीट से लेकर के और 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 केस चलाने की नौबत आ जाएगी। इसके अलावा वाईएसआर जगन रेड्डी, जो वाईएसआर Congress के नेता हैं, मुख्यमंत्री, वो तो खैर बीजेपी से अभी उनका रिश्ता अच्छा है, लेकिन उन पर भी मामले कभी भी खुल सकते हैं अगर कोई बात हो जाए, अपना स्टैंड बदल लें। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता और मुख्यमंत्री झारखंड Hemant Soren, उन पर खदान लेने का मामला चल रहा है और अभी भी कई महीनों से कई महीनों से जो वहाँ के राज्यपाल हैं रमेश बैस साहब, उनके यहाँ एक लिफाफा पड़ा हुआ है जो आज तक खुला ही नहीं। वो कब खुल जाए कोई जानता नहीं, लेकिन मामला चल रहा है। कई लोग गिरफ्तार हो चुके हैं उस मामले में, खासकर जो Hemant Soren के नज़दीकी हैं, तो एक वो भी मामला है। इसके अलावा डी शिवकुमार Congress पार्टी के बड़े नेता और प्रदेश Congress अध्यक्ष कर्नाटक, जो मुख्यमंत्री पद के एक दावेदार भी हो सकते हैं कर्नाटक में, उन पर भी मामला चल रहा है। ठाकरे परिवार, उन पर भी नज़र है और खासकर उनके रिश्तेदारों पर। इसके अलावा दोस्तों, पवार खानदान में भी कुछ लोगों पर नज़र है। कुछ की केसेस खत्म कर दी गई कुछ घंटे के लिए डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनने के एवज में, लेकिन कुछ भी मामला खुल सकता है, कभी भी खुल सकता है। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी सोनिया गांधी Congress की अध्यक्षा सोनिया सॉरी मल्लिकार्जुन खड़गे अध्यक्ष हैं, सोनिया गांधी पहले अध्यक्ष थी, उनको भी ईडी बुला चुकी है, उनको राहुल गांधी को भी ईडी बुला चुकी है, घंटों उनसे पूछताछ कर चुकी है, कब क्या हो जाए कोई जानता नहीं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ इस आज के एपिसोड में कि विपक्षी एकता के प्रयास हो सकता है कि जितनी कोशिशें तेज की जाएँ, उसके साथ ही ईडी और सीबीआई का ऑपरेशन भी तेज हो जाए। ये 2023 की एक खास खूबी रहेगी, एक खास एक एक पहलू रहेगा, ये हमें भूलना नहीं चाहिए। इन्हीं शब्दों के आज के, के, के बाद आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।